जोहार दोस्तों, मैं Smriti ऐश्वर्या आप सभी का स्वागत करती हूँ आपके अपने YouTube channel study with Smriti में। आज की क्लास में मैं आप लोगों को टेस्ट सीरीज़ के बारे में बताने वाली हूँ, जो कि मैं धुरीना ऐप के माध्यम से ले रही हूँ। मैं आपको बताऊंगी कि ये टेस्ट कब स्टार्ट हो रहा है, कितने बजे टेस्ट लिए जाएंगे, किस विषय के ये टेस्ट होंगे, कितने टेस्ट आपको मिलेंगे, एक टेस्ट में कितने प्रश्न होंगे, कितने प्राइस के होंगे, मतलब कितने का ये टेस्ट होगा और किस किस एग्जामिनेशन के लिए ये हेल्पफुल होने वाला है और कैसे आप इस टेस्ट को धुरीना ऐप पर लेंगे, इन सब के बारे में पूरा इन्फॉर्मेशन दूंगी। सबसे पहले तो हम लोग जानते हैं कि ये टेस्ट स्टार्ट कब हो रहा है। तो ये टेस्ट शुरू हो जाएगा 1 मार्च से, यानी कि कल से। 1 मार्च से स्टार्ट हो रहा है। टाइम इसका है शाम के 7 बजे। हर दिन शाम के 7 बजे ये टेस्ट आपसे लिए जाएंगे। यदि बीच में कोई फेस्टिवल हो तो उस दिन गैप होगा, या कोई वेकेशन हो तो उस दिन कोई गैप होगा, नहीं तो फिर कंटिन्यूअस ये टेस्ट आप चलने वाला है धुरीना ऐप पर। विषय कौन सा होगा, तो ये होगा Jharkhand जीके, और मैंने इसमें Jharkhand के करंट अफेयर्स को भी प्राथमिकता दी है, Jharkhand करंट अफेयर्स। और बिल्कुल अपडेट मैं आपको करूंगी Jharkhand के करंट अफेयर्स से इस टेस्ट के माध्यम से। फिर कितने टेस्ट होंगे इसमें, तो आपको 30 टेस्ट देने हैं Jharkhand जीके के, और एक टेस्ट में कितने क्वेश्चन होंगे, तो ये होंगे 100, 100 क्वेश्चन इसमें होंगे। यानी कि आप जब ये टेस्ट लगाएंगे इस सीरीज में तो आपके, आप 3000 प्रश्नों को सॉल्व करेंगे, जो कि Jharkhand जीके का होगा। 3000 क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। और क्या इसका प्राइस है वो भी मैं आपको क्लियर कर दूं। इसका प्राइस होगा 249, और ये जो मतलब 249 जो इसका प्राइस है ये फिक्स है, और ना तो ये कम होगा और ना ही ये अधिक होगा। 249 के ही ये टेस्ट हैं, आपने समझा होगा अच्छे से, ना तो ये कम होगा ना तो ज़्यादा होगा आने वाले समय में। और ये टेस्ट अब रिपीट नहीं होगा, यानी कि ऐसा नहीं है कि 30 दिनों के बाद फिर से मैं इस टेस्ट को रिपीट कर दूंगी। तो आप सभी इसको जल्द से जल्द ज्वाइन करें। 30 टेस्ट हैं, 249 रुपीज़ के ये टेस्ट हैं। किस कौन कौन से एग्ज़ाम के लिए ये हेल्पफुल हो जाएंगे, तो देखिए जेपीएससी के द्वारा जो एग्जामिनेशन लिए जाते हैं और JSSC के द्वारा भी जो एग्जामिनेशन लिए जाते हैं उनके लिए ये टेस्ट जो है वो बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल हो जाएगा। तो किसके किसके लिए, तो जेपीएससी और JSSC के लिए काफ़ी ये हेल्पफुल टेस्ट होने वाला है। तो एग्ज़ाम कौन कौन सा, तो जेपीएससी और JSSC।
ठीक है, तो ये हो गया आपका सारा डाउट क्लियर। डेट कल से शुरू हो रहा है इवनिंग के सात बजे से। कौन से एग्जाम, कौन सा सब्जेक्ट है, तो Jharkhand जीके है। थर्टी टेस्ट होंगे, क्वेश्चन एक टेस्ट में सौ क्वेश्चन होंगे। दो सौ उनचास रुपये यानी कि दो टू हंड्रेड फोर्टी नाइन में ये टेस्ट आपको मिलेगा और J S J P S C और JSSC के एग्जामिनेशन के लिए ये हेल्पफुल होगा। अब मैं आपको ये बताऊं कि ये टेस्ट आपको कहाँ मिलेंगे, तो इसके लिए आपको Dhurina app, D H U, आप नोट कर लीजिएगा, आप कंफ्यूज हो जाते हैं, D H U R I N A, Dhurina, ये एक ऐप है और इसी ऐप के माध्यम से ये टेस्ट मैं ले रही हूँ, धुरीना ऐप। आप सभी इसको प्ले स्टोर में जा कर के वहाँ से डाउनलोड कर लीजिएगा और वहाँ पर आपको Jharkhand वाले आइकॉन पे जाना होगा। देखिए ऐसे बना होगा Jharkhand का आइकॉन वहाँ पे, क्योंकि वहाँ जैसे दिया हुआ है ना कि जितने भी राज्य हैं सबका मैप बना हुआ है वहाँ पर, तो उसी मैप पे आप जाएंगे। Jharkhand वाले मैप पे जब आप क्लिक करेंगे तो इस पे जब आप क्लिक करते हैं तो फिर वहाँ सारे कोर्सेज, सारे टेस्ट जो कि मैं ले रही हूँ JPSC और JSSC के लिए, तो वो सारे आपको दिखने लगते हैं। अगर आप JPSC के लिए कोर्स भी लेना चाहते हैं तो वहाँ पर अवेलेबल है, जिसमें सारे विषय की तैयारी अलग-अलग शिक्षकों के माध्यम से कराई जा रही है, जिसमें Jharkhand जीके मैं पढ़ा रही हूँ। फिर JSSC के लिए भी कोर्सेज अवेलेबल हैं, वो भी आप ले सकते हैं। और वहाँ टेस्ट भी आपको दिखेगा, जस्ट नीचे वाले लाइन पे जाइएगा तो वहाँ पर टेस्ट शो कर रहा होगा JPSC और JSSC के लिए। जब आप वहाँ जाएंगे तो वहाँ पर बाई करने का जब ऑप्शन होगा तो आप उस पर जब क्लिक करेंगे तो पेमेंट करने का जो मोड होता है वो वहाँ दिया रहेगा, फिर वहीं पर आपको पे करना है। ऐसा नहीं कि आप पर्सनली मुझे पे करेंगे मेरे व्हाट्सएप पर, ऐसा कुछ भी नहीं है। पेमेंट करने का है आपको वहीं पर, वहीं आप पे करेंगे, वो सारा जो पेमेंट होता है वो धुरीना को जाता है। और चूँकि कोई भी टेस्ट इस तरीके के जो लिए जाते हैं जहाँ पर आपको मार्किंग या नंबर शो करते हैं, तो उसके लिए आपको एक ऐप की आवश्यकता होती है। चूँकि मैंने कोई अपना खुद का ऐप कोई डेवलप नहीं किया है, तो मैंने धुरीना ऐप का ही हेल्प लिया है ताकि आप लोगों के लिए Jharkhand जीके के लिए टेस्ट जो है मैं वहाँ पर ऑर्गेनाइज करा सकूँ। और आने वाले समय में बहुत ही जल्द, यानी कि मुझे लगता है एग्ज़ाम थोड़ा सा और नज़दीक आ जाने दीजिए, आप लोगों की तरह तैयारी भी थोड़ी अच्छी हो जाने दीजिए, क्योंकि मेरे बहुत सारे ऐसे मित्र हैं जो नई नई तैयारियों में लगे हैं फॉर्म भरने के बाद। तो जब आप लोगों की थोड़ी सी तैयारी और भी अच्छी हो जाती है, आप सारा तैयारी करके रख लीजिए, रिवीजन करके रख लीजिए, फिर मैं आप लोगों को एग्ज़ाम के पैटर्न पर टेस्ट लूँगी और वो भी टेस्ट रिपीट नहीं होगा, वो टेस्ट एक ही बार लिए जाएंगे और उसके भी प्राइस जो होंगे फिक्स होंगे। ऐसा नहीं है कि आने वाले समय में वो घटा या बढ़ा दिए जाएंगे, नहीं, वो फिक्स प्राइस होगा। जैसे कि ये टेस्ट का भी मैंने फिक्स कर दिया 249, आपको अगर मुझे लगता है कि तीन हज़ार क्वेश्चन के लिए, और ये सारे पैसे जो हैं वो टीम को जाते हैं, जो धुरीना की टीम है, और थोड़े बहुत मुझे भी मिलते हैं ताकि मेरा भी जो इसमें जो लगा हुआ मेहनत है थोड़ा सा उसके लिए भी वो लोग पे करते हैं मुझे। ऐसा नहीं कि मुझे नहीं मिलता है, मुझे भी इसके लिए में मिलते हैं। तो बहुत जगह ये डिवाइड हो जाता है। तो ये तो थोड़ी सफाई हो गई, क्योंकि आप सभी बहुत आज अलग-अलग तरह के इल्ज़ाम इसको कहेंगे जो मुझ पे लगाते हैं कि मैं ये सारी चीज़ें पैसे के लिए कर रही या फिर ऐसा कुछ भी नहीं है। आपकी ज़रूरत होती है और आपके मैसेज भी आते हैं और आपके कॉल्स भी आते हैं, तो ये सारी चीज़ें आपको प्रोवाइड कराई जाती हैं। और चूँकि सब कोई एक टीम की तरह लगा रहता है, दिन रात हम सब एक किए रहते हैं, आप सभी सोच सकते हैं कि ये तीन हज़ार प्रश्नों को बनाने में कितना टाइम लगा होगा, तो वो सारी चीज़ें भी बहुत मैटर करती हैं। तो ये बहुत ज़्यादा कुछ नहीं है, 249 कोई बहुत ज़्यादा नहीं है। और आप सभी को पता है कि मैं चूँकि धुरीना ऐप से इसीलिए जुड़ी हूँ क्योंकि यहाँ पे हर एक कोर्स के या सब के प्राइस बहुत कम रहते हैं, तो मुझे भी सही लगता है कि छात्रों से आ, मतलब आपको उतने नहीं खर्च करने पड़े जो कि आपको कम में ही मिल जा रहे हैं यहाँ पर। देखिए 249 में ये टेस्ट है, आप लोगों को क्लियर हो गए होंगे। JSSC JPSC के लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल हो जाएगा। और धुरीना ऐप पर कैसे ऐप को लेना है, ये वाले आइकॉन पे जाइएगा, इस पर जब क्लिक कीजिएगा तो फिर वहाँ पर टेस्ट शो कर रहा होगा JPSC और JSSC के Jharkhand वाले सेक्शन में, तो फिर वहाँ पर आपको वो टेस्ट बाई कर लेना है। और उसके बाद एक डेमो टेस्ट लगा लीजिएगा जिससे आपको ये पता चले कि हाँ कैसे आपको टेस्ट देने हैं। तो वहाँ डेमो टेस्ट भी है, तो वो इसलिए डाला गया है ना कि, कि आपको ये पता चले कि यहाँ पर आपको टेस्ट किस तरीके से देने हैं। तो वो डेमो टेस्ट लगाने से आप क्लियर हो जाएंगे कि हाँ कैसे लेने हैं। जब आपको लगेगा कि बहुत ज़्यादा कंफ्यूजिंग या बहुत उलझा हुआ नहीं है तो फिर आप क्या करेंगे कि टेस्ट देना आप वहाँ पर परचेज कर सकते हैं। यदि आपको ऐसा लगता है कि ये टेस्ट जो है आपके लिए हेल्पफुल हो सकते हैं तो ही आप इस टेस्ट को लीजिएगा। लेकिन मैं भी, मेरे भी, मेरा भी ये फ़र्ज़ है कि मैं आपको ये बताऊं कि क्यों ये आपके लिए हेल्पफुल हो जाएगा। देखिए, Jharkhand में कोई भी एग्ज़ाम लिए जाते हैं ना तो उसमें Jharkhand जीके का एक अपना ही महत्व होता है। ऐसा मैंने बहुत बिहार में किसी एग्ज़ाम में नहीं देखा है, या आसपास जो आजू बाजू में जो राज्य है वहाँ पर उतना वेटेज नहीं है जितना कि Jharkhand में Jharkhand जीके का वेटेज है। क्योंकि देखिए यहाँ पर जनजातियों, जनजातियाँ बहुत सारी रहती हैं और अलग-अलग बहुत सारे अलग-अलग तरह की भूमि से संबंधित अलग-अलग कानून हैं जो कि आपको पढ़ने हैं। आपदा प्रबंधन से भी प्रश्न पूछा जाएगा, पर्यावरण से भी प्रश्न पूछा जाएगा, फिर Jharkhand के इतिहास से क्वेश्चन आएंगे, कला और संस्कृति से तो मैंने आपको बताया, ज्योग्राफी से भी क्वेश्चन आएगा। Jharkhand के करंट अफेयर्स का वेटेज मैंने इसमें अधिक रखा है क्योंकि आप लोगों को करंट अफेयर्स से भी अपडेट करना है। आप लोगों के बहुत सारे डिमांड रहते हैं करंट अफेयर्स को लेकर के, तो आप लोगों के यहाँ पर रिवीजन भी हो जाएंगे। और जो भी मेरे मित्र पहले जो टेस्ट आपने दे रखा है कुछ क्वेश्चन वहाँ से भी लिए जाएंगे, तो यदि आप चाहते हैं कि आप फिर से उस टेस्ट को लगाएं या फिर कुछ करंट से भी आप अपडेट हो या नई प्रश्नों को भी आप सॉल्व करें तो फिर आप टेस्ट ले सकते हैं, नहीं तो आप इसको स्किप कर देंगे।
और जो भी मेरे नए मित्र जो आप चाहते हैं कि इस टेस्ट को लगाना, तो आप ज़रूर इस टेस्ट को लीजिए। और तीन हज़ार क्वेश्चन लगातार एक महीने तक आपको ये क्वेश्चन मिलेगा। और अगर बीच में कोई फेस्टिवल हो तो फिर तो ही गैप रहेगा, नहीं तो कंटिन्यूअस ये टेस्ट चलने वाले हैं। मैंने, मैं चाहती थी कि दो महीने का ये टेस्ट हो, लेकिन बहुत लंबा हो जाएगा, थोड़ा बोरिंग भी हो जाएगा, तो मैंने सौ सौ क्वेश्चन के ही टेस्ट मैंने बनाए हैं और तीस दिनों तक लगातार ये चलने वाले हैं। तो Jharkhand जी के आप लोगों के स्ट्रांग हो जाएंगे। JSSC में भी देखा गया है कि तीस बत्तीस क्वेश्चन Jharkhand में आएगा CGL में, और अदर जो एग्जामिनेशन होते हैं पुलिस, Jharkhand पुलिस वगैरह, तो उसमें तो पचास पचास क्वेश्चन भी दे देते हैं Jharkhand जीके से। अगर JPSC को ध्यान में रखा जाए तो एक सौ दस या बीस प्रश्न ऐसे होंगे जो Jharkhand जीके से पूछे जाएंगे। तो ये वाला जो पोर्शन है जो कि मैं खुद कई दिनों से, दिनों से नहीं कहेंगे आप वर्षों से कहेंगे कि मैं आपको पढ़ाते जा रही हूँ, तो मैं चाहती हूँ कि अगर मैंने आपको इन सारी चीज़ों को पढ़ाया है या फिर मैंने आपको ये बताया या कि या फिर कोई ऐसे कंटेंट या फैक्ट जो मैं छोड़ छूट गया है मेरे से नहीं बता पाई हूँ, तो मैं वो सारे फैक्ट भी इस टेस्ट में शामिल करूँगी ताकि आप उससे भी अवेयर हो जाएं। और हम, मैंने भी थोड़ी बहुत मेहनत की है जो चैनल पे और आपको पढ़ाने में, तो मैं भी ये जानना चाहूँगी कि आप सभी कितना अच्छा परफॉर्मेंस कर सकते हैं। लेकिन ये भी बहुत ज़रूरी है कि आप इस टेस्ट को दे करके ये ना जांचें कि आप, आप कितने, आपकी क्षमता है या फिर आपकी एग्ज़ाम एक तरीके से मैं नहीं ले रही, मैं आपको जानकारी देना चाहती हूँ कि ऐसे भी प्रश्न होते हैं और ऐसे भी क्वेश्चन आ सकते हैं, इस लेवल में भी क्वेश्चन आ सकते हैं। तो इस तरीके की जानकारी देने के लिए मैं आप लोगों से ये टेस्ट ले रही हूँ। हर एक क्वेश्चन को आप ध्यान में रखिएगा, याद रखिएगा, और मतलब आप अगर आपने पहले से पढ़ा है तो आपका वहाँ रिवीजन हो जाएगा, अगर आप नए नए कर रहे हैं तो फिर आपके जो आ, मतलब ये अच्छे कलेक्शन आपको मिल जाएंगे। एक प्रश्न को मैंने इस तरीके से बनाया कि पांच पांच प्रश्नों को सॉल्व हो जाएगा एक ही प्रश्न को सॉल्व करने में, तो अच्छे तरीके से मैंने उसको कोशिश की है अपना यहाँ परफेक्ट, परफेक्शन देने का। प्रश्नों को मैंने खुद से तैयार किया है, हर एक प्रश्न पे मैंने मेहनत किया है, और आप सभी इस टेस्ट को देकर देखें, आपको ज़रूर इससे हेल्प मिलेगा। तो आपने, मुझे उम्मीद है कि आपको पूरा इन्फॉर्मेशन मिल गया होगा। यदि आपको कोई भी टेक्निकल प्रॉब्लम आती है, यानी कि आपने टेस्ट ले लिया है और आप मतलब आपके यहाँ एक्टिव वो टेस्ट नहीं हो पा रहा है या आपको कोई दिक्कत आ रही है टेस्ट देने में, तो फिर आप मुझे मैसेज कीजिएगा मेरे व्हाट्सएप पर, और मेरा व्हाट्सएप नंबर है double nine zero five nine one seven five one six. देखिए ये मेरा व्हाट्सएप नंबर है। अगर आपको कोई भी टेक्निकल प्रॉब्लम आ रही है तो मेरे इस व्हाट्सएप नंबर पर मैसेज कीजिएगा, नोट कर लीजिए। मैं चाहती तो मैं, मेरी मैनेजर हैं, मैं उनका नंबर भी आपको दे सकती थी, लेकिन चूँकि आप सभी जो हैं बहुत बार ऐसा मैंने देखा है कि मिसबिहेव भी हो जाता है, आप लोग करने लगते हैं, तो इसीलिए मैं अपना नंबर दे रही हूँ डायरेक्ट। थोड़ी मुझे परेशानी तो होगी, आपके बहुत सारे मैसेज कॉल आएंगे, लेकिन मैं हैंडल कर लूँगी, मुझे कोई दिक्कत नहीं है। आप सभी मेरे छात्र हैं, मुझे पता है, लेकिन किसी और के साथ मिसबिहेव आप सभी करें या फिर कोई उस तरीके की बात करें तो वो चीज़ मुझे पसंद नहीं है। अगर हाँ मैं टैकल नहीं कर पाऊँगी तो फिर मुझे ऐसा लगेगा कि नहीं, आपको मुझे अपनी टेक्निकल टीम के या फिर अपने मैनेजर के नंबर शेयर करने चाहिए, तो मैं शेयर कर दूँगी। ऐसे अगर आपको कोई दिक्कत हो तो डायरेक्ट आप मुझे कॉन्टेक्ट कीजिए, इसी नंबर पे मैसेज कीजिएगा, कॉल प्लीज़ मत कीजिएगा, मैसेज कीजिएगा double nine zero five nine one seven five one six. और जैसे ही मुझे समय मिलता है, ऐसा नहीं है कि तुरंत मैसेज मैंने आपका देखा और तुरंत मैं रिप्लाई कर दी, हो सकता है मैं क्लास ले रही हूँ, तो जैसे ही मुझे टाइम मिलेगा मैं आपके रिप्लाई मैं कर दूँगी। तो ये आपको कोई समस्या, हेल्प हेल्पलाइन नंबर इसको <laughs> समझेंगे, तो ये एक हेल्पलाइन नंबर है कि देखिए हम लोगों की भी बहुत जिम्मेदारी हो जाती है। और ये जो 249 है ना, ये आपके लिए भी बहुत बड़ी चीज़ है और मेरे लिए भी बहुत बड़ी जिम्मेदारी है। ये सिर्फ 249 ही नहीं है, ये एक इतनी बड़ी रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है ना कि हम लोग दिन रात एक कर देते हैं इसको पूरा करने के लिए। और ये आपको ऐसा बिल्कुल भी नहीं लगना चाहिए कि ये जो 249 आपने पे किया है तो वो आपका मतलब वेस्ट वेस्ट जा रहा है या आपने कुछ भी यहाँ से सीखा नहीं। मैं चाहती हूँ कि अगर 249 अगर आपने पे किया है तो कई लाख चीज़ आप यहाँ से सीख के जाएं, यहाँ से कुछ जानकारी लेकर के जाएं। और यही मेरा उद्देश्य है क्लासेस को कराने का। और मैं चाहती हूँ कि मेरे जो भी मित्र ग्रामीण क्षेत्र से भी हैं, आप सभी इस टेस्ट को लगाइए और बहुत ज़्यादा आपके लिए भी हेल्पफुल हो जाएगा, घर में बैठे आपकी अच्छी तैयारी हो जाएगी। तो आज बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, लेते हैं आपसे विदा, धन्यवाद।